तेज़ रफ्तार ड्राइविंग जानलेवा होता है। सरकार और ट्रैफिक पुलिस के निर्देश और जगह जगह स्पीड लिमिट का बोर्ड लगाने के बाद भी लोग नहीं मानते और तेज़ रफ्तार में गाड़ी चलाते हैं। इसमें जान माल का नुकसान भी होता है। आज शाम पटना के अटल पथ पर जब एक फॉर्चूनर और स्विफ्ट डिजायर गाड़ी के टक्कर में दो बाइक सवार में से एक की जान चली गई तो दूसरा अस्पताल में भर्ती है। हालाँकि लोगों ने स्विफ्ट चला रहे दो लोगों को पकड़ लिया और तीसरा भागने में कामयाब हो गया। पकड़े गए लोगों को लोगों ने पुलिस के हवाले भी कर दिया है। आपको बता दें कि रविवार की शाम करीब सात बजे पटना के अटल पथ पर भीषण दुर्घटना हुई, जिसमें एक की मौत की खबर आ रही है। अटल पथ के महेश नगर मोड़ के पास एक अनियंत्रित कार ने सौ से ऊपर की स्पीड में बाइक सवार को टक्कर मार दी, जिसमें बताया जा रहा है कि एक की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, जबकि एक घायल हो गया। जानकारी के मुताबिक आर ब्लॉक से दिखा जाने वाली लेन के महेश नगर कट के पास यह भीषण सड़क हादसा हुआ है। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस जिप्सी के साथ अधिकारी भी मौके पर पहुँच गए। लोगों की भारी भीड़ लग गई। घायलों को आनन फानन में अस्पताल भेजा गया। यह हादसा भीषण था और जिस तरह से कार चालक गाड़ी चला रहा था, उसके स्पीड को देखकर लोग शोर भी मचा रहे थे, पर तब तक तीन से चार बाइक कार की चपेट में आ गया। कार भी बुरी तरह दुर्घटनाग्रस्त हुई है। कार सवार दो युवक को पकड़ लिया गया है, जबकि एक कार सवार भागने में सफल हुआ है, जबकि फॉर्चूनर कार का कोई पता नहीं चल पाया है। हालाँकि पुलिस आसपास के सीसीटीवी के जरिए फॉर्चूनर कार के ड्राइवर और गाड़ी का पता लगाने की कोशिश में जुट गई है। यह दुर्घटना इतना भीषण था कि इसके विजुअल्स को देख के आप दहल जाएँगे। यह बिल्कुल पटना का अटल पथ है। यह सड़क जब बनी है तब से ही इस पर दुर्घटना हो रही है, लेकिन लोग नहीं मान रहे। यह तस्वीर आप देखिए, यह अटल पथ के दुर्घटनाग्रस्त इलाके की तस्वीर है, जहाँ आप देखेंगे कि पुलिस की गाड़ी तो पहुँच गई है और साथ में सड़क पर वो स्कूटी और बाइक भी पड़ी हुई है। बताया जा रहा है कि कार की स्पीड 100 से अधिक थी और ऐसे में कार का ड्राइवर कार पर नियंत्रण नहीं रख पाया था।
और इस अटल पथ पर अमूमन लोग 100 से 150 की स्पीड में गाड़ियां चलाते हैं, जबकि सरकार ने यहां 40 स्पीड लिमिट कर रखा है। लोग मानते नहीं हैं। हालांकि मौके पर पुलिस ने वज्र वाहन बुला करके भीड़ को नियंत्रित भी किया और साथ में सड़क पर गिरी बाइक और स्कूटी को लोड करके ट्रैफिक थाने ले गई है। एक घायल जो बहुत सीरियस हालत में है, उसे पटना के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आपको बता दें कि ये घटना रविवार के शाम की है, जहां पर अटल पथ पर यह दुर्घटना हुई है। इस दुर्घटना में एक स्कूटी सवार की मौत हो गई। दुर्घटना इतना भीषण था कि आसपास के लोग इस दृश्य को देखकर दहल उठे थे। यह तस्वीर आप देखिए कि जब घटना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची तो पुलिस ने स्कूटी और बाइक दोनों को वहां से हटवाया है। साथ में जो दुर्घटनाग्रस्त बाइक सवार था उसे अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया है। यह पटना के अटल पथ पर है। सरकार ने जब अटल पथ का निर्माण कराया था तो उसी दौरान जगह-जगह ये बोर्ड लगा दिया गया था कि इस अटल पथ पर कितने बजे किस स्पीड में चलना है, लेकिन लोग मानते नहीं हैं और यही वजह है कि इस अटल पथ पर अक्सर दुर्घटनाएं होती हैं, जबकि सरकार और ट्रैफिक पुलिस यहां पर लगातार ड्यूटी भी देती है, लेकिन लोग मानते नहीं हैं।
स्विफ्ट डिजायर आ रहा था और फॉर्चूनर आ रहा था, दोनों में टक्कर हुआ और इधर स्विफ्ट डिजायर का बैलेंस गड़बड़ा गया, उधर से हाँ फॉर्चूनर मार के चला गया और दोनों बाइक सवार में टक्कर हो गया और फॉर्चूनर स्विफ्ट डिजायर मार दिया दोनों बाइक वाले को।
फॉर्चूनर मार के चल दिया।
एक स्कूटी था और एक बाइक था।
कितना बड़ा एक्सीडेंट है?
हाँ बहुत भयंकर एक्सीडेंट था, बहुत भयंकर।
बहुत भयानक था। कितना दूर तक सुनाई दिया? क्या हुआ?
देखिए दो बाइक एक स्कूटी और एक बाइक आ रहा था, ठीक ना। पीछे से एक कार आया, फुल स्पीड लग रहा है, अनबैलेंस हुआ। जैसे अनबैलेंस हुआ तो वो पहले टकराया उसमें बैरिकेड में। बैरिकेड में टकराते के साथ ही एक बाइक वाला को लिया और उसका जैसे घूमा ना तो सेकंड स्कूटी था उसको भी ठोकते हुए जब इधर टकराया और उसका अनबैलेंस होते हुए घूम कर आपको जाके सौ मीटर दूरी पर चला गया। एक का भी लगता है कि स्पॉट डेथ हो जाएंगे, उम्मीद है कि बच जाता अच्छा, क्योंकि पूरा ब्लड उसके सर से गिर गया।
बहरहाल आज तेज रफ्तार ने फिर एक की जान ले ली है और अटल पथ को काफ़ी देर तक जाम करा दिया है। लोगों को समझना चाहिए कि तेज़ रफ्तार ड्राइविंग कहीं से भी अलाउड नहीं है, लेकिन लोग मानते नहीं हैं। कार का भी नुकसान हुआ और एक जान का भी नुकसान हुआ है। खुलासा के लिए पटना से विनय तिवारी के साथ विक्की कुमार की ये खास रिपोर्ट।